हेलो फ्रेंड्स मैं अन्जु अगरवाल आप सभी का अन्जु के कीचन घर चैनल में स्वागत करती हूं इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बगल में लगे इस बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी नई नई वीडियो आप तक पहुंच सके फ्रेंड्स आज मैं हरी भरी ये हरी आली चटनी बनाओंगी ये चटनी एक ही होगा लेकिन इसमें तीन फ्लेवर का स्वाद आपको एक साथ आएगा बहुत अच्छा टेस्टी लगेगा आप इन तीनों चीजों को डाल कर इसे बनाएगा आप एक बार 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 बनाएगे आईए बनाना शुरूर करते हैं ग्रीन चटनी बनाने में एक तरह के पत्ते का यूज नहीं किरूंगे ये धनिया पत्त है ये आजवाइन का पत्त है ये हमारे गाडीन में है अगर आपके यह जाओंगी यह चत्नी बहुत ही टेस्टी बलेगा इसे मैं मिक्सिजार में डाल लेती हूं अब इसमें थोड़ा सफेद नमक देंगे और थोड़ा काला नमक देंगे नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से दे लीजेगा अगर आप लहसुन खाते हों तो इसमें लहसुन भ अगेर भी बहुत टेस्ची लगेगा, अब इसमें हम एक चम्मस दही डालेंगे, दही मैंने बिल्कुल गाड़ा लिया है, लेकिन जो इन यह कि आप बिल्कुल गाड़ा लिजे, आपके पास जैसा दही है वैसा ले लिजे, और थोरा इसमें चीनी डालेंगे, से हमारा चटन और टेमें बहुत ही टेस्ची, अगर हमारे पास जोईन पंता होता है, तो थोरा सा हमारे कीचन पंता है, थोरा जोईन और प्ता लूँटा है, वह डाल देने से बिल्कुल इसका, पता ही नई चलता है, मैंने पता है, या जोईन डालेंगे, इसलिए आपके पास जोईन का पत्ता नहों, तब वह डाल देज़िएगा, अब इसे हम बाउल में इसे निकाल दिया है, अब ये मैंने थोड़ा निम्बु लिया है, इसे डाल देज़िए, निम्बु जादा नीरा लेंगे, क्योंकि मैंने दही वि दिया है, खेर दही तो हमारा ताजा था, वो तो मने सुनदर दिखने के लिए ढ़ी दिवोत आधी दिया और चीनि धिय अब इसे मिला लेंगे। दही देने से हम चैटनी का कर लब किया सबाद करने के लिए तयार है आप भी इस तरह के चटनी को बनाइए और अपना कमेंट हमाई साथ सेयर कर दिये चलिए मिलते हैं अपनी अगली और भी नहीं नहीं अच्छी रेसीपी के साथ तब तक के लिए बाइ-बाइ थैंक यू